Consider 7 digit telephone number beginning from 3367624 which has a property that the first 3 digit prefix 336 and equals to the product of the last 4 digit ठीक है तो जो ये numbers है वो 336 से स्टार्ट होनी चाहिए और remaining 4 digits का product जो है वो 336 के equal होना चाहिए ये एक property है इस number का तो how many 7 digit phone number beginning with 336 have this property ठीक है इन मेंसे एक का example यहाँ पर ये given है ठीक है अब अगर आपन देखे यहाँ पर तो जो अपने को digit करना है अपने को first 3 digit given है ठीक है 336 और बांकी के 4 place जो है वो empty है इसको अपने को 1 से लेके 9 तक में fill करना ठीक है अब इसका जो product होगा let's say कर मैं इसे a b c और d बोलता हूँ basically a b c d का product कितना होना चाहिए 336 होना चाहिए ठीक है a b c d का product है वो किसके call होना चाहिए 336 के call मतला a b c d की value क्या होना चाहिए 336 और a b c अब a b c d value अपन 0 consider नहीं कर सकते है तो a b c d और d यह किसको बिलोंग करेगा यह बिलोंग करेगा 129 को ठीक है 123.9 यह इस set के value को बिलोंग कर सकता है a b c d की value ठीक है तो यह repeat भी हो सकती है ठीक है यह यहाँ पर repeat भी हो सकती है अब यहाँ पर position लिखूं a b c और d इन में से एक की value जो है वह तो किसके equal होगी वह 7 की equal होगी 7 prime नमबर हो तो एक की value तो क्या हो जाएगी 7 के equal ठीक है तो मैं a को let's say यहाँ पर 7 fix करता हूं ठीक है इसको अगर पन 7 fix कर दिया तो बांकी b c d का जो product होगा वह किसके equal होगा b c d का जो product है वह 48 के equal होना चाहिए ठीक है अगर a के value अपने 7 put कर दिया let's say अगर मैं यहाँ पर a की value 7 put करूँगा तो b c d की value कितना होना चाहिए 48 के equal ठीक है यहाँ पर इसकी value होजा कि b c d की value 48 के equal होनी चाहिए अब गर आपन देखे तो मैं यहाँ पर इन दिनों को कैसे क अगर आपने पास अपने इसको रियर्रेंज करेंगे यह फोर डिस्टिंक्ट नंबर हो गया इसको अपने को फोर प्लेस पर रियर्रेंज करना है जो की position क्या है a b and c d ठीक है यहाँ पर फोर को अपने को रिपीट करना थी इसमें 6 8 का कॉंबिनेशन 8 6 भी आ जागा ठीक है यहाँ जगा आपने पास यहाँ जगा 4 फ्यक्टोरियल ठीक है अब अपन दूसरा केस लेता है ठीक है एक वैलू को लेट से मैं यहाँ पर 6 पूट करता हूँ बी की वैलू का अब मैं यहाँ पर 2 ले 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 तो अब क्या जगा यहाँ पर COD का प्रोड़क्ट किसको होना 102147 के supplier एक है इसको अगर अपन रियर्रेंज करेंगे तो यह क्या रियरंज हो जगिक है यहाँ फोर फैक्टोरल से रियरेंज होगा और यह भी अपने पास four फैक्टोरब्लों से रियर्रेंज होगा inetよね old इंख सुपरों होगा इसमें हो ऐसे अगर में यहां पर इसकी value 3 लेता हूँ ठीक है यहां पर अगर अपन 3 ले लूँ तो अब COD का product किसके call होना चाहिए 16 के call ठीक है COD का product किसके call होना चाहिए 16 के call 16 के call अगर हुआ तो यह क्या होगा अपने पास आधर 4 4 4 ले ले COD की value यह आपन 2 और 8 ले सकते हैं तो यहां पर यहां पर अठीक है और चाहिए और एक रिपींड है वाला केस आ टीक है बेसी तो 7.. यह वाला केस आ है इस में यह वालग यहे वाला केस डेक है तो है कैस को मैं क्या बोलता हूँ यहां पर repeat अखिट है रिपीट हो गया यहां पर पार गने करने दिजिए तो अपने कुर्द को तो यहां पर यहां सट मैं इसको कहिए कवा श्वा यह पे तो वाला पैर दा ध्यवास के असट कर रहांकरों और यहां पकार नहीं यहां केसे रिपीट हो जागा next अपन 7 और यहां पर इसके वैल्य को अपन 4 पूट करेंगे इन दुन का प्रोड़क्ट किसके को होना चाहिए 12 के इन दुन का अगर प्रोड़क्ट 12 के को होना चाहिए 4 और 3 ले सकते हैं और दूसरा अपन क्या ले सकते है 6 और 2 यहां पर अगर ले रखा है किसमें 7246 अगर पन देगे तो फर्स्ट के सपन ने लिया है 7246 वह यहां पर 7462 रिपीट हो रहा है ठीक है यह 7462 यह भी क्या हो गया रिपीट हो गया तो इसको अपन कंसिडर नहीं करेंगे नेक्स्ट के सपन 7 यहां पर 6 लो इन दोनों का प्रोट्ट क्या होना चाहिए यहां से 1 और 8 ले सकते है अपन या 2 और 4 ले सकते हैं यह क्या है यहां पर यह है 7618 यह पेर अपन ले रखा है सबसे फर्स्ट केस जो लिया था बी की वैल्यू 1 सी की वैल्यू 6 और डी की वैल्यू 8 तो यह क्या है 7168 ठीक है तो 7168 यह जो क्या है 7168 का पेर है ठीक है 7168 क का एबी सी डिग्वाई जो अपन यहां पर अपन ने कर सकते हैं और यह वाला केस्ट जो है यह СЕommy बहुति है एग तो है यहां पर नहीं बहुता है यहां mae ले सकते हैं और यहां पर अपन क्या ले सकते हैं इमससे होरा है उपर की से सको रिपीट कर रहा तो इसको अपने करेंगे तो अपने क्या हो पांसर किया जगा 84